Welcome to Chanakya Pratiyogita ACADEMY. आज हम Differentiation का बेसिक स्टार्ट करेंगे। देखिए, Differentiation का जो सिंबल है वो d y upon d x लिखते हैं। इसे पढ़ते हैं differentiation of y with respect to x, where y is the function of x. हम y का Differentiation कर रहे हैं विद रेस्पेक्ट टू x। इसमें y x का फंक्शन है, यानी y की जो वैल्यू दी होगी इन टर्म ऑफ x होगी। अगर हम Differentiation को इस तरह लिखते हैं dt upon dx, तो इसे पढ़ेंगे differentiation of y, differentiation of t with respect to x, where t is the function of x, यानी यहां पर t की value in term of x दी होगी। अगर हम लिखते हैं Differentiation को du upon dt, इसका मतलब है differentiation of u with respect to t, where u is the function of t, यानी u की जो वैल्यू है वो इन टर्म ऑफ t दी होगी। अब देखिए फार्मूला Differentiation के, इसे पहला है dy upon dx, ये बता ही दिया differentiation of y with respect to x। हमें करना है Differentiation ऑफ x की पावर n, x की पावर n का Differentiation कैसे करते हैं, n पावर को शुरू में लाएंगे और n में से एक पावर कम कर देंगे, n x की पावर n माइनस वन। हमें करना है Differentiation ऑफ x, इसका Differentiation वन होगा। हम्म। हमें करना है रूट एक्स का Differentiation, ये होगा one upon two root x.
Differentiation of any constant, k constant है, हमें कांस्टेंट का Differentiation करना है, ये जीरो होगा। किसी भी कांस्टेंट का Differentiation जीरो होगा। कांस्टेंट के साथ अगर x दिया है, x का कोई टर्म दिया हुआ है, तो कांस्टेंट तो बाहर आ जाएगा Differentiation से, और Differentiation हम करेंगे x की पावर n का, k ऐसी रहेगा, x की पावर n का होगा n x की पावर n माइनस वन। अब देखिए इस पर एग्जाम्पल, हमें Differentiation करना है x raise to the power seven का, ये इससे मैच कर रहा है x की पावर n, यानी n यहां पर सेवन है तो सेवन पावर हम शुरू में लाएंगे और सेवन में से एक पावर कम कर देंगे, माइनस कर देंगे वन, तो ये हो गया सेवन एक्स की पावर सिक्स। हमें करना है वन अपॉन एक्स क्यूब का Differentiation, लेकिन हमारे पास जो फार्मूला है वो तो x की पावर n है, तो इसे इस वजह से पहले ऐसे लिख लें x की पावर माइनस थ्री, पावर जो ऊपर जाएगी तो माइनस की हो जाएगी। अब यही रूल हो गया x की पावर n वाला, यानी n पावर शुरू में आएगी और इसमें से माइनस वन कर देंगे, minus three minus one minus four हो गया। हमें करना है रूट एक्स का Differentiation, वैसे तो डायरेक्ट भी लिख रखा है रूट एक्स का differentiation one upon two root x होता है, लेकिन यहां पर हम करके देखते हैं, इसे लिख दो x की पावर हाफ, ये वही चीज बन गई x की पावर n, तो हाफ पावर शुरू में लाएंगे और इसमें से माइनस वन करेंगे तो माइनस वन बाई टू हो गया, minus one by two minus one तो माइनस का वन बाई टू, ये हो गया one upon two root x. हमें करना one upon root x, one upon root x, तो इसे भी x की पावर n की फॉर्म में लिखेंगे। रूट एक्स का मतलब x की पावर हाफ और हाफ को ऊपर ले गए तो ये हो गया माइनस हाफ। अब ये x की पावर n हो गया, देखिए, तो माइनस हाफ शुरू में लाएंगे, माइनस वन करेंगे तो माइनस का थ्री बाई टू हो गया, माइनस हाफ माइनस वन तो माइनस थ्री बाई टू।
हमें करना है सेवन का Differentiation. सेवन कांस्टेंट है, प्योर कांस्टेंट है, इसमें x नहीं है, इसलिए इसका Differentiation जीरो हो गया। किसी भी कांस्टेंट का differentiation with respect to x हो या कोई भी हो तो जीरो ही होगा। Differentiation ऑफ नाइन, ये भी कांस्टेंट है, जीरो हो गया। सेवन एक्स की पावर टू का, x के साथ अगर कांस्टेंट दिया हुआ है तो कांस्टेंट तो बाहर ले आएंगे Differentiation से, और Differentiation हम करेंगे केवल x की पावर टू का। X की पावर टू का Differentiation टू एक्स हो गया, ये हो गया फोर्टीन एक्स। अब है find d y upon d x, मतलब differentiation of y with respect to x. If y equal to five x की power four, three x square minus two x plus three, हमें इसका Differentiation करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो इसके नीचे लिखेंगे differentiate with respect to x. Y का differentiation d y by d x, यहां लिखेंगे d d x of five x की power four, three x square minus two x plus three. Differentiate करते वक्त अगर बीच में प्लस और माइनस है तो प्लस वाले टर्म का अलग Differentiation होगा और माइनस वाले टर्म का अलग, यानी कि फाइव एक्स की पावर फोर का अलग Differentiation करेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर का अलग करेंगे, टू एक्स का अलग, थ्री, थ्री का अलग, यानी फाइव एक्स स्क्वायर का Differentiation करेंगे, फिर Differentiation करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर का, फिर Differentiation करेंगे टू एक्स का, और फिर Differentiation करेंगे थ्री का, सबके अलग अलग। हमें करना है फाइव एक्स की पावर फोर का Differentiation, तो फाइव तो कांस्टेंट है, ऐसी रहेगा। एक्स की पावर फोर का Differentiation, ये एक्स की पावर एन हो गया, तो एन पावर शुरू में आएगी और पावर में से वन माइनस कर देंगे, यानी four x cube plus three ऐसी रहेगा, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा। फिर Differentiation हमें करना है टू एक्स का, तो टू ऐसी रहेगा और एक्स का Differentiation वन हो गया, और थ्री प्योर कांस्टेंट है, थ्री का Differentiation जीरो होगा, यानी इसका आंसर हो गया twenty x cube plus six x minus two.
Find dy upon dx if y equal to root x plus one upon root x whole square. अब देखो, अभी ऐसा तो कोई फार्मूला हमने लिखवाया नहीं है, इसको पहले फार्मूले के तरीके से सॉल्व कर लें कि ये फार्मूले की शक्ल में आ जाए। यानी स्क्वायर है तो होल स्क्वायर खोलें, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये होगा ए स्क्वायर रूट एक्स का स्क्वायर एक्स हो गया, प्लस बी स्क्वायर और plus two a b, two a b ये ए है ये बी है, तो टू ए बी टू रह गया। अब करेंगे इसे differentiate with respect to x. X का तो ऐसे ही हो जाएगा, ये वन अपॉन एक्स है तो इसको करना लिखना पड़ेगा एक्स की पावर माइनस वन, क्योंकि हमारे पास फार्मूला है एक्स की पावर एन का, तो एक्स की पावर एन होना चाहिए ये। अब आइए एक्स का Differentiation डायरेक्ट ही लिखवा रखा है फार्मूला, वन हो गया। एक्स की पावर माइनस वन तो माइनस वन शुरू में आएगा और माइनस वन माइनस वन तो माइनस टू हो गया, और टू प्योर कांस्टेंट है इसका जीरो हो गया, तो इसका आंसर हो गया minus one upon x square, one minus one upon x square. Find dy upon dx if y equal to ax square plus bx plus c upon root x. अब हमें इसका Differentiation करना है a x square plus b x plus c upon root x. अब ऐसा तो कोई डायरेक्ट फार्मूला अभी है नहीं हमारे पास, तो इसको पहले फार्मूले की शक्ल में कन्वर्ट करेंगे। आप इसको ऐसा करो, a x square upon root x, b x upon root x, c upon root x. Root x से सबको सेपरेट कर दो, ए एक्स स्क्वायर के नीचे अलग लिख दो, बी एक्स के नीचे अलग, सी के नीचे अलग। अब आप देखो एक्स स्क्वायर है ये और ये रूट एक्स, इसका मतलब क्या एक्स की पावर हाफ, बेस सेम है एक्स एक्स और डिवाइड है, जब बेस सेम होती है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती है। Two minus half three by two हो गया, एक्स की पावर हाफ और एक्स की पावर टू दोनों की बेस सेम है, पावर सब्ट्रैक्ट हुए, two minus half three by two.
ये x की पावर वन है और ये x की पावर हाफ है, फिर पावर सब्ट्रैक्ट हो गई वन माइनस हाफ, हाफ बचेगा। सी, सी तो कांस्टेंट है, रूट एक्स है अपॉन में, रूट एक्स का मतलब गया x की पावर हाफ, ऊपर ले गए तो ये हो गया x की पावर माइनस हाफ। अब ये पूरा क्वेश्चन x की पावर n के हिसाब से कन्वर्ट हो गया, x की पावर n, x की पावर n के हिसाब से। अब इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। इस टर्म का Differentiation अलग होगा, इसका अलग, इसका अलग, क्योंकि बीच में प्लस है। इसका करेंगे, a कांस्टेंट है, ऐसे ही लिखा रहेगा। ये हो गया x की पावर थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू तो शुरू में आ गया, और पावर में वन माइनस कर देंगे, three by two minus one, ये हो गया one by two. B, b constant ऐसी रहेगा, x की पावर हाफ, हाफ पावर शुरू में आ गई, half minus one, minus one by two आएगा, हाफ माइनस वन माइनस का one by two, c constant है, माइनस हाफ शुरू में ले आएंगे और माइनस वन करेंगे तो माइनस का थ्री बाई टू, ये हो गया बी अपॉन टू, अपॉन में रूट एक्स लिख दिया, एक्स की पावर माइनस हाफ जब रूट में लाएंगे ये हो जाएगा minus c upon two x की पावर थ्री बाई टू, ये आंसर हो गया। Thank you.